News world India देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। वक्त Desh Ki Baat का हो गया है। एक तरफ जहां देश में आज संसद में हमले की 22वीं बरसी है, तो वहीं आज एक बार फिर ठीक इसी दिन संसद में चलते शीतकालीन सत्र के दौरान सुरक्षा व्यवस्था की धज्जियां उड़ते देखी गई, जहां दो युवकों ने लोकसभा कार्रवाई के दौरान दर्शक दीर्घा से छलांग लगा दी। साथ ही उन लोगों ने सदन के अंदर ही स्मोक स्टिक चलाकर पूरे सदन को धुआं धुआं कर दिया। दर्शक दीर्घा से छलांग लगाने वाले दोनों प्रदर्शनकारियों का नाम सागर और मनोरंजन है। वहीं दो प्रदर्शनकारियों का नाम अमोल शिंदे और नीलम है। महिला प्रदर्शनकारी नीलम हिसार की रहने वाली बताई जा रही है। फिलहाल इन चारों प्रदर्शनकारियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, इनसे पूछताछ भी की जा रही है। वहीं सूत्रों की माने तो कहा जा रहा है कि पूरा घटना पहले से ही प्री प्लान था। ये जो दो प्रदर्शनकारी थे उनके पास लोकसभा विजिटर पास था, जो कि मैसूर के सांसद प्रताप सिम्हा के नाम पर था। वहीं कई नेताओं का आरोप है कि प्रदर्शनकारियों को उनके साथियों ने पकड़ा था। मौके पर कोई सिक्योरिटी गार्ड मौजूद नहीं था। बाद में सिक्योरिटी वाले दोनों को पकड़ कर ले गए। वहीं पूरी घटना से सदन में दहशत का माहौल बन गया। साथ ही सदन को 2 बजे तक के लिए स्थगित भी कर दिया गया था। बाहर खड़ी प्रदर्शनकारी लड़की बस यही चिल्ला रही थी कि तानाशाही हो रही है और हमारे अधिकारों को खत्म किया जा रहा है। इसके पीछे बहुत महत्वपूर्ण सवाल छिपा है कि बाहर भी लगातार प्रदर्शन हो रहा था और उसके बाद फिर अंदर भी सदन के इस तरह की तस्वीर देखी गई। तानाशाही हो रही है, अधिकारों को खत्म किया जा रहा है, आखिर ये किस ओर इशारा है। इसके साथ ही लड़की जय भीम, भारत माता की जय, वंदे मातरम के भी नारे लगा रही थी। वहीं सदन में चूक को लेकर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने सर्वदलीय बैठक भी बुलाई, जिसके बाद विजिटर पास को रद्द करने का भी फैसला ले लिया गया। वहीं ओम बिरला का कहना है कि लोकसभा में हुई घटना की पूरी जांच चल रही है, दिल्ली पुलिस को जरूरी दिशा निर्देश दिए गए हैं, पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। शुरुआती जांच में पता यह चला है कि ये सिर्फ साधारण धुआं था, इसलिए ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। वहीं खुद बीजेपी सांसद इसे आतंकवादी हमला बता रहे हैं। बीजेपी सांसद प्रताप सारंगी का कहना है कि आतंकी घटना है, खालिस्तानी पन्नू ने धमकी भी दी थी, हमलावर नारे लगा रहे थे, तानाशाही नहीं चलेगी। वहीं दूसरी तरफ विपक्ष ने भी संसद की सुरक्षा में सेंध को लेकर निशाना साध दिया। सपा सांसद डिंपल यादव ने बयान देते हुए कहा कि पूरी तरह से सुरक्षा में चूक है, सदन के अंदर कुछ भी हो सकता था, जो भी लोग यहाँ आते हैं चाहे वो आगंतुक हो या फिर रिपोर्टर, किसी के टैग नहीं है, सरकार को इस पर ध्यान देना चाहिए। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिर इस पूरे मामले का एजेंडा क्या है।
आखिर इस पूरे मामले से क्या तस्वीर क्लियर हो रही है? क्या इसका मकसद क्रांतिकारी बनने का था या फिर कोई बड़ी साजिश को अंजाम देने की कोशिश थी? और 22 सालों बाद भी संसद में सुरक्षा में सेंध दिखाना देश की छवि को कितना धूमिल कर सकता है, ये भी बहुत बड़ा सवाल है। जब सदन जैसी जगह ही सुरक्षित नहीं बची है तो फिर आम जगहों पर लोग क्या उम्मीद कर सकते हैं? पहला ये कि देश की सुरक्षा को लेकर सवाल उठ रहे हैं, दूसरा ये कि देश की छवि को लेकर सवाल उठ रहे हैं, तीसरा ये कि वाकई क्या भारत में लोकतंत्र की हत्या हो रही है, चौथा ये कि क्या तानाशाही लौट गई है। ऐसे बहुत सारे सवाल हैं। एक बड़ा ही सम्मानित पैनल मेरे साथ जुड़ेगा, उनसे जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे। लेकिन उससे पहले आइए सुनते हैं लोकसभा स्पीकर ओम बिरला इस पूरे मामले पर क्या कुछ कहते हुए नजर आए।
माननीय सदस्यगण, जो आज घटना घटी है वह हम सबके लिए चिंता का विषय है और गंभीर घटना भी है। घटना के समय घटना करने वाले व्यक्तियों पर जिस तरीके से हमारे माननीय संसद सदस्यों ने, यहाँ के सुरक्षा कर्मियों ने, यहाँ के मार्शल ने, चेंबर स्टाफ ने, सभी लोगों ने जिस तरीके से मुस्तैदी के साथ घटना घटित करने वाले लोगों को पकड़ा और निडरता के साथ, मैंने खुद ने भी देखा, निडरता के साथ वह उनको दबोचा।
लोकसभा स्पीकर ओम बिरला कह रहे हैं कि घबराने की जरूरत नहीं है, ये इतना गंभीर हमला नहीं था, लेकिन हम पूरी तरह से जांच कर रहे हैं। बिल्कुल हर कोई जानता है कि इस पूरे मामले पर बेहतर तरीके से जांच होगी, क्योंकि बैठक भी इसको लेकर बुलाई गई है। लेकिन विपक्ष इस मुद्दे को पूरी तरह से भुनाने की कोशिश कर रहा है। साथ ही साथ इस पूरे मामले को लेकर बयानबाजी भी लगातार जारी है। इस पूरे मामले पर कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे क्या कुछ कह रहे हैं, वो भी सुनिए।
सर, मैं माफी चाहता हूं कि इस सदन में जो सिक्योरिटी का और लोकसभा में जो दो लोग घुस के वहां पर गड़बड़ किए, उस वक्त यहाँ पर भी उसका आवाज उठाया गया था, लेकिन आपने सदन चलने के लिए अनुमति दी, लेकिन जो समस्या है वो बहुत गंभीर है। ये सिर्फ लोकसभा और राज्यसभा का प्रश्न नहीं है।
तो ये तस्वीर आप देख रहे हैं, पब्लिक गैलरी को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। इस पूरे हमले के बाद कहीं ना कहीं आम जनता को फर्क पड़ा है, क्योंकि जहां पब्लिक गैलरी में आम जनता पास के साथ जा सकती थी और सदन की कार्रवाई कैसे होती है इसके साक्षी बन सकते थे, वो भी अब हक जो है वो आम जनता से कहीं ना कहीं छीन लिया गया है। हालांकि सिक्योरिटी पर्पस से किया गया है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर किससे चूक हुई है, जिम्मेदार कौन है और किसकी गैर जिम्मेदारी की सजा आज आम जनता भुगत रही है। ये सदन के बाहर की तस्वीरें आप देख रहे हैं, उससे पहले आपने सदन के अंदर की तस्वीरें देखी। 4 ये प्रदर्शनकारी, 2 अंदर गए और 2 बाहर लगातार नारेबाजी करते रहे। अब ऐसे में सवाल ये उठता है कि आज ही का दिन क्यों चुना गया? क्या कि ये प्री प्लानिंग थी? क्योंकि कुछ बीजेपी सांसद ये कह रहे हैं कि पहले ही ये पूरा प्लान तैयार किया गया था, क्योंकि पहले से ही इस तरह के इनपुट्स मिल रहे थे। 13 दिसंबर 2001 को हम आज तक नहीं भूल पाए हैं, क्योंकि 13 दिसंबर 2001 में संसद पर आतंकी हमला हुआ था जिसमें कई लोगों की जान चली गई थी। उसके बाद से कहीं ना कहीं लोगों के जहन में सवाल था कि जैसे जैसे भारत आगे विकसित हो रहा है, आगे बढ़ रहा है, सुरक्षा पर बहुत ज्यादा फोकस किया जाएगा और ऐसा कहा भी गया। नई संसद के अंदर तमाम तरीके की सुरक्षा व्यवस्थाएं हैं, कई ऐसी लेयर्स हैं जिससे होकर गुजरना पड़ता है अंदर जाने के लिए। उसके बाद फिर आखिर कहाँ चूक हो गई? कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी गार्ड्स नहीं थे वहां पर, बाद में सिक्योरिटी आई है। देखिए, जितने इस पूरे मामले पर सवाल है वो उठ रहे हैं, बहुत सारी बातें हो रही हैं, लेकिन अभी जांच हो रही है, जांच के बाद तस्वीर साफ हो पाएगी। अब देखिए, यहाँ पर जय भीम, जय भारत, भारत माता की जय, वंदे मातरम, इस तरह की नारेबाजी की गई और ये कहा गया कि लोकतंत्र की हत्या हो रही है, तानाशाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है। ये बहुत कुछ दर्शा रहा है कि देश में कुछ अलग ही चल रहा है। बहुत सारे लोग इस पूरे मामले को इससे भी जोड़ रहे हैं कि बीजेपी जो है वो अपने ही पार्टी के अंदर तानाशाही रवैया अपनाए हुए है। जिस तरह से 3 राज्यों में बीजेपी ने प्रचंड बहुमत हासिल किया, उसके बाद तीनों ही राज्यों में ऐसे मुख्यमंत्री को बनाया गया जो कि शायद किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी कि ये मुख्यमंत्री होंगे। तो कहीं ना कहीं नए चेहरों को मौका, जो एक बार विधायक चुने गए हैं उनको सीएम पद दे दिया गया, पुरानों को टाटा बाय बाय कर दिया गया। इस लिहाज से भी कहीं ना कहीं सवाल उठ रहे हैं। खैर ये तो जांच का विषय है कि आखिर ये क्यों हुआ, कैसे हुआ, आज ही का दिन क्यों चुना गया, क्या सिर्फ एक डर, एक दहशत फैलाने की कोशिश हो रही है, क्या अपने आप को क्रांतिकारी बताने की कोशिश की गई थी कि हम क्रांतिकारी हैं, जैसा कि अंग्रेजी हुकूमत में भगत सिंह ने कहा था कि असेंबली पर हमला कर दिया था, क्या कुछ ऐसी ही तस्वीर बनाने की यहाँ कोशिश हो रही है, या फिर नए भारत में कुछ ऐसे साजिश करता है जो इस साजिश के तहत लोकतंत्र की हत्या की बात करके दहशतगर्दी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब हम तलाशेंगे। देखिए, सदन पूरी तरह से धुआं धुआं हो गया। हालांकि वहां पर जो सांसद थे उन्होंने उस आरोपी को पकड़ लिया, उसकी जमकर धुनाई भी की गई। बाद में जो सुरक्षाकर्मी उसे ले गए हैं। इस पर एक पूरी तरह से जांच भी चल रही है। लेकिन अब सवाल ये है कि आज ही का दिन क्यों? क्योंकि आज जहां एक तरफ हम इस बरसी को देख रहे थे, 2001 में जो हमला हुआ था पार्लियामेंट के ऊपर, आतंकी हमला, और दूसरी तरफ ये तस्वीर निकलकर सामने आई है। 22 सालों बाद भी लोगों के मन में ये सवाल है कि क्या 22 सालों बाद भी हम सुरक्षित नहीं हैं? अगर 22 साल बाद नई संसद के अंदर इस तरह की हिमाकत करने की कोशिश हो रही है तो देश कहाँ सुरक्षित है? बहुत सारे ऐसे लोग भी हैं, आम जनता भी पूछ रही है कि जब सदन के अंदर लोग सुरक्षित नहीं है तो सीमाओं पर आप कैसे कह सकते हैं कि देश की सीमाएं सुरक्षित है? यहाँ सवाल ये नहीं उठ रहा है कि हमारी सेना जो है वो सशक्त नहीं है, हमें अपनी सेना पर पूरी तरह से विश्वास है, हमारी सेना जो है पूरी तरह से सशक्त है। लेकिन ये तस्वीर बहुत सारे सवाल जहन में खड़ा कर रही है, आखिर ये क्यों हुआ, कैसे हुआ? तो दो सदन के अंदर थे, दो सदन के बाहर थे, लेकिन अभी सवाल है कि इस पूरी घटना के सूत्रधार कितने हैं, किसके साजिश के तहत बीजेपी का सांसद का नाम इसमें सामने आ रहा है, जांच पड़ताल की जा रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जो पब्लिक गैलरी है वो पूरी तरह से बंद कर दी गई है। इसी पर चर्चा करेंगे, कुछ मेहमान मेरे साथ जुड़ेंगे। फिलहाल मेरे साथ अनवर मिर्जा जी जुड़े हैं, नेता कांग्रेस, उनका रुख कर लेते हैं। अनवर जी, ये जो घटना आज हुई है, पहले तो आज के दिन को पूरा भारत भुला नहीं सकता, क्योंकि आज ही के दिन 22 साल पहले संसद पर अटैक हुआ था जिसमें कई सुरक्षाकर्मी मारे गए थे, एक माली की भी जान चली गई थी, और आज फिर से वही दिन चुना गया 22 सालों बाद।
20 सीट वहां पर आई।
नमस्कार मैडम, सबसे पहले और जो ये हुआ है, पहले 22 साल पहले भी हुआ था, हम उन शहीदों को भी नमन करते हैं। और आज जो ये घटना घटी है वो बहुत दुखदायक घटना है। इसके ऊपर संगीन जांच होनी चाहिए।
जांच इतनी जबरदस्त हो तो पता चले कि ये कौन लोग थे, कहां तक पहुंचे, कौन इनके पीछे जुड़ा। देश के प्रधानमंत्री जी अभी तक इस घटना पर नहीं बोल पाए, देश के गृह मंत्री जी इस पर कुछ नहीं बोल पाए। ये तो बहुत अच्छा है, सौभाग्य है, शुक्र है कि इन्हीं का सांसद है। गलती से कांग्रेस का सांसद होता तो आज बीजेपी वाले उधर काट काट के बुरा हाल कर देते कि ये कांग्रेस ही चाहते हैं कि पार्लियामेंट के अंदर हंगामे हो, तो ये पार्लियामेंट चलने नहीं देते। पहली बात। दूसरी बात, बहुत अच्छा हुआ मैडम, ये लोग क्या कह रहे थे, ये अंदर तक पहुंचे कैसे, सुरक्षा कहाँ थी, कोई चेकिंग नहीं, जिसके मतलब ये है कि अंदर 8 जगह चेकिंग होती है, बाहर गेट पर चेकिंग नहीं हुई, अंदर चेकिंग हुई, उसके बाद वो अंदर तक पहुंच जाते, क्यों जाते? और इतने सीनियर सांसद वहां बैठे हैं, कोई अगर आज हादसा गुजर जाता उसका जिम्मेदार कौन होता? मैं ये आज देश के प्रधानमंत्री और देश के गृह मंत्री से पूछना चाहता हूँ कि पार्लियामेंट के अंदर अगर ये कोई हादसा गुजर जाता उसका जिम्मेदार कौन होता?
अनवर जी, आपकी आवाज नहीं आ रही है।
हेलो,
अनवर जी, आवाज आ रही है मेरी? अनवर जी देखिए, सवाल ये उठ रहा है कि ये जो आज सदन के अंदर हुआ, क्या ये अपने आप को क्रांतिकारी बताने की कोशिश की गई है या देश में कुछ और साजिश चल रही है जो कि देश के अंदर से ही उठ रही है?
हेलो,
अनवर जी, आवाज आ रही है मेरी?
हेलो जी, आपकी आ रही है, मेरी आवाज आ रही है आपको?
जी आ रही है आपकी आवाज।
मैडम देखिए, कौन से लोग थे, क्या चाहते थे, क्या इनके राज था, क्या इनको चाहिए था, ये हमें नहीं पता। ये तो जांच बैठेगी, जांच उसका निकालेंगे तो क्या था, क्यों ये वहां तक पहुंचे, कौन लोग हैं, और इनको पास जो मुहैया कराया गया वो सांसद साहब के पास से कराया गया। इन्हीं के सांसद है, बीजेपी के सांसद, क्यों नहीं जांच बिठाते, क्यों नहीं सांसद से पूछा गया? देश के प्रधानमंत्री कुछ नहीं बोल पा रहे, देश के गृह मंत्री नहीं बोल पा रहे। आज इतनी बड़ी जो चूक गुजरी है उसका जिम्मेदार कौन है, आप मुझे बताइए।
चलिए ठीक है, वापस अनवर जी वापस लौटूंगी आपके पास।
क्या आज पार्लियामेंट के अंदर कोई हादसा गुजर जाता तो
ये तो जांच का विषय है ना, इसका दोषी कौन है सवाल कर सकती हूं मैं नहीं बता सकती कि कौन दोषी है कौन नहीं, सवाल उठ सकते हैं। जो जांच हो रही है उसके हिसाब से पता चल पाएगा कि आखिर ये हुआ क्या। वापस लौटूंगी अनवर जी। कुमार गजेंद्र जी भी मेरे साथ जुड़े हैं वरिष्ठ पत्रकार के तौर पर। गजेंद्र जी, आवाज आ रही है मेरी?
चलिए, शायद कुछ टेक्निकल इशू हो रहा है।
मैडम मुझे आवाज आ रही है आपकी? बोलिए बोलिए।
हाँ गजेंद्र जी, ये जो आज सदन के अंदर पूरी घटना हुई है, या ये सुरक्षा में सेन तो है ही, लेकिन कहीं ना कहीं दहशत फैला देने वाला है।
जी जी।
गलती किसकी है? 2001 में भी बीजेपी सत्ता में थी और 2023 बीजेपी सत्ता में है।
जी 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 मैडम, आप मुझे सुन पा रहे हैं?
जी आपकी आवाज आ रही है सर।
जी, दरअसल क्या है मैडम, ये कोई राजनीतिक बात नहीं है।
हम्म
ये देश के लिए बहुत दुर्भाग्य वाली बात है कि आज संसद में चलते हुए एकदम इस तरीके की घटनाएं हुई। और सबसे बड़ी बात यह है, अपराध के अंदर जो इंस्टेंट अपराध होते हैं ना मैडम, उनको कोई नहीं रोक सकता, एक बात।
हम्म
और इसको राजनीतिक रंग देना सचमुच बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है।
हम्म हम्म
ये हमारे साथी अभी कुछ कह रहे थे, तो आज इनको इस तरीके से नहीं खड़ा कहना चाहिए, नहीं ऐसी बातें करनी चाहिए, मुझे नहीं लगता ऐसा करना चाहिए, क्योंकि ये जब कोई राजनीतिक कोई इस तरीके की साजिश होती है ना मैडम, तो उसको टाला तो नहीं जा सकता है।
हम्म गजेंद्र जी, आप वरिष्ठ पत्रकार हैं,
जी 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 मैडम,
और आप ये कह रहे हैं कि इसे राजनीतिक तस्वीर के तहत नहीं देखना चाहिए, बिल्कुल नहीं देखना चाहिए, लेकिन सवाल तो उठेंगे ना, बीजेपी सांसद जिनके विजिटर पास दिए गए।
नहीं देखा था, बिल्कुल बिल्कुल।
और दूसरी बात यह है कि अगर ये तो सिर्फ एक वो धुआं उड़ाने वाला एक बम था, अगर कुछ और होता, हथियार होते, तब आप क्या कर लेते, तब भी आप ऐसी बातें करते।
नहीं नहीं मैडम,
या फिर अगर इसके तार किसी कांग्रेसी सांसद से जुड़े होते तब भी क्या यही होती तस्वीर?
नहीं नहीं नहीं, उसका उसका जी जी, तब भी गलत था। अगर कोई बीजेपी का भी व्यक्ति ऐसी ऐसी बातें उठाता तो सचमुच ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण था।
आ रही हूं अनवर जी।
लेकिन एक मिनट, मुझे मुझे कुछ कह लेने दीजिए।
हाँ बोलिए बोलिए गजेंद्र जी।
देखिए, ये हमारी देश की सुरक्षा से जुड़ा हुआ एक तो मुद्दा है।
हम्म
दूसरा क्या है मैम कि जो संसद की जो सुरक्षा है ना, उसकी समीक्षा केवल एक एजेंसी नहीं करती है, उसमें रॉ भी है, आईबी है, एनआईए है, सारी एजेंसियां साथ होती हैं।
हम्म हम्म
इसके अलावा जो संसद की अपनी सुरक्षा है वो प्लस सीआरपीएफ के हवाले है पूरी सिक्योरिटी वहां की।
हम्म हम्म
तो अगर मान लीजिए कोई इस तरीके का लैप्स हुआ, तो एक तो जो हमारे ही लोग हैं, आप ये समझिए, पाकिस्तान ने बहुत समय पहले कहा था ऑफ the record के हम तो इनको अंदर ही ऐसा करा देंगे।
हम्म
इस तरीके के जो लोग जुड़े हुए हैं, जो मन के अंदर ऐसी भावनाएं रखते हैं, वो जा सकते हैं। लेकिन रही बात वो लेटर की, तो लेटर में अभी एजेंसियों को जांच कर लेने दीजिए, लेटर कैसे तैयार हुआ, कहां से हुआ। अभी बहुत जल्दबाजी होगा मुझे लगता है।
हाँ बिल्कुल, नहीं नहीं गजेंद्र जी, आपकी बात से मैं सहमत हूँ कि अभी कुछ भी सर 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 आप भी पत्रकार हैं, मैं भी पत्रकार हूँ, मेरी बात सुनिए गजेंद्र जी, एक मिनट।
बीजेपी को भी फेवर नहीं कर रहा हूं मैं, तो एक जो सार्वजनिक बात है वो बताना चाह रहा हूं आपको, क्योंकि हम लोग उस वक्त भी थे जब 2001 में हमला हुआ था।
आप सही बोल रहे हैं कि बहुत जल्दबाजी होगी, लेकिन सर सवाल तो उठेगा ना, सुरक्षा में चूक तो हुई है।
जी जी,
क्या परिंदा भी पर मार सकता है?
सुरक्षा में चूक
नहीं, संसद भवन के पास परिंदा भी पर नहीं मार सकता, वहां पर दो लोग घुस जाते हैं। सुरक्षा पर तो सवाल उठेंगे ना, और सरकार पर भी सवाल उठेंगे सर।
नहीं मैडम, सरकार के सवाल देखिए वो हर बार किसी ना किसी को लपेटने की जरूरत नहीं है। मुझे नहीं लगता इतनी छोटी राजनीति करनी चाहिए किसी भी पार्टियों को।
आ रही हूँ जी।
सचमुच लैप्स हुआ है, और जब कोई टेररिज्म या कोई किसी तरीके का कोई साजिश रची जाती है ना मैडम, तो कई बार क्या होता है उस साजिश का ब्रेक थ्रू नहीं हो पाता है। अब ये क्योंकि हमारे यहीं के लोग थे, हिंदुस्तान के ही रहने वाले लोग हैं, इसलिए बहुत जल्दी से कई साजिशों का पता नहीं चल पाता है।
उन नारों पर क्या कहेंगे आप? तानाशाही नहीं चलेगी, हमें अधिकार, तो फिर तो ये राजनीति से जुड़ा मैटर हो गया ना सर।
हाँ बिल्कुल, नहीं नहीं मैडम, राजनीति से जुड़ा हुआ नहीं है। आप समझिए ना कि किसान आंदोलन में भी ये लोग शामिल थे, अभी ऐसी भी खबरें आ रही हैं। तो जो हमारे घर के ही जो लोग हैं ना, आप अपने घर के लोगों से कैसे बचा पाओगे अपने आप को, ये बताइए।
वही तो सवाल है सर कि घर के लोग ही अगर घर के अंदर साजिश रचे, इसका मतलब कि कुछ तो गलत हो रहा है ना घर के अंदर।
कल जब विजिटर पास बंद हो जाएंगे ना पार्लियामेंट के अंदर मैडम,
हाँ वो तो फाइनल हो गया ना, विजिटर पास बंद हो चुके हैं, पब्लिक गैलरी बंद कर दी गई।
हो गया ना, हो गया ना। अब उसी पर ये जो पार्टियां जो अब घड़ियाली आंसू बहा रही है ना जी, कल यही कहेंगी देखो हमारे लोग, हमारे देश के लोग पार्लियामेंट की कार्रवाई नहीं देख पा रहे हैं। अब आप कैसे कहेंगे इस बात को? इसमें पार्टी पॉलिटिक्स बाद में है, एक साजिश रची गई है।
नुकसान आम जनता का हुआ ना।
ठीक मैम सुनिए, ठीक 2001 में 13 तारीख को हमला होता है, 22 साल बाद फिर वही अटैक होता है। जो आदमी कूद रहा है, आप उसको एक बार कूदता देखिए, वो बिल्कुल ट्रेंड है, कहीं से ट्रेनिंग लेके आया है, वो गोरिल्ला ट्रेनिंग का वो बड़ा ट्रेंड आदमी है, जो भी आदमी है, क्योंकि वहां पर जो दर्शक दीर्घा है वो 4 से 5 मीटर ऊपर है। वहां से एक आदमी कूदता है और वो बेंच की सीट वाली कुर्सी पर नहीं गिरता, बेंच के ऊपर गिरता है, वहां से संभलता है, दूसरे बेंच पे कूदता है और जूते में से वो गैस निकालता है जो उसके पास इंस्ट्रूमेंट था।
ये बड़ी साजिश है, हमें इसको देखना होगा। अभी एजेंसियां उसमें जांच कर रही हैं, लेकिन हमारे यहाँ के लोग बहुत जल्दबाजी होती है, बजाय देशभक्ति दिखाने के बहुत जल्दी सरकारों पर हमला करने लगते हैं, चाहे वो कांग्रेस की हो, चाहे वो बीजेपी की हो, चाहे किसी की भी हो।
चलिए ठीक है, ठीक है, गजेंद्र जी जवाब ले लेते हैं। अगर बीजेपी मेरे साथ जुड़ जाए तो उनसे भी सवाल ले लेंगे।
जी
कोशिश हम कर रहे हैं कि बहुत जल्दी बीजेपी प्रवक्ता भी हमारे साथ जुड़े, लेकिन अभी कांग्रेस प्रवक्ता हमारे साथ जुड़े हुए हैं, कांग्रेस नेता अनवर मिर्जा जी।
जी जी
अनवर जी, कुछ बातें वरिष्ठ पत्रकार साहब ने कही हैं, मुझे वो सही लगी कि हमें इतनी जल्दी फैसले पर नहीं आना होगा।
जी जी
सरकार पर सवाल तो हम कर सकते हैं, लेकिन फिलहाल ये देश की सुरक्षा और संसद की सुरक्षा की बात है, तो थोड़ा सा हमें धैर्य रखने की जरूरत है। अनम्यूट करिएगा सर, आपकी आवाज नहीं आ रही।
मेरी आवाज आ रही है मैडम?
हाँ जी, अब आ रही है।
मैडम देखिए कितनी जल्दी आपके साथ विशेषज्ञ बैठे हैं, वो कितनी जल्दी बात कर रहे हैं, राजनीति करना चाहिए। अगर आज कांग्रेस के लोग होते और कांग्रेस के लोगों को कोई शरारत होती तो यही लोग आके कहते हैं कि देखिए कांग्रेस आज फिर वही 47 वाला काम कर रही है।
सर सुनिए, सर सुनिए
क्योंकि इनकी आदत है राहुल जी, सोनिया जी या नेहरू जी को गालियां बकनी।
सर, एक मिनट, एक मिनट, अनवर भाई, अनवर भाई,
जो घटना घटी है उस पर बात नहीं करेंगे, उसकी समीक्षा नहीं करेंगे।
अनवर भाई एक मिनट, अनवर भाई एक मिनट,
आज 13
बोलिएगा गजेंद्र जी, बोलिएगा, सुन लीजिए, एक बार सुन
रोकता हूं आपको मैं।
तारीख है
लीजिए फिर बोलिएगा।
अनवर भाई, अनवर भाई,
और 13 तारीख पहले भी हुआ था, तो जब आज 13 तारीख को वहां पर 2000 सैनिक लगे थे, चेकिंग चल रही थी, पूरा इंतजाम था, पूरा सिस्टम था, और आज शहादत और उनको नमन किया जा रहा था। 2000 पुलिस के अंदर से ये लोग अंदर तक कैसे पहुंच गए? तो सवाल पूछना चाहते हैं गृह मंत्री से, हम पूछना चाहते हैं देश के प्रधानमंत्री से, और ये बात कर रहे हैं कि हम सवाल नहीं देख रहे, हमारा हक नहीं बनता क्या? आज पार्लियामेंट के अंदर अगर ये एमपीओ के ऊपर कोई हमला हो जाता, आज कुछ नुकसान हो जाता, तो भी अंदर बैठे थे, सारे सांसद अंदर थे, किसको टारगेट करके अंदर पार्लियामेंट जा रहा है?
सभी अंदर थे सर, राहुल गांधी के स्पेशल अंदर थे, सभी अंदर बैठे थे ना। स्पेशली राहुल गांधी को प्लीज, हर चीज में राहुल गांधी अंदर बैठे थे, राहुल गांधी अंदर बैठे, ठीक है ना सर, और भी लोग थे वहां पर।
मैडम राहुल गांधी जी थे ना, मैं तो सभी सांसद की बात कर रहा हूँ। मैडम राहुल गांधी जी के अंदर सारे सांसद नहीं। मैडम आप गलत को गलत कहेंगी। 2000 पुलिस किस लिए लगी थी? बंदे पहुंचे कैसे अंदर तक?
मैं सवाल कर रही हूँ ना इसी वजह से, मैं सवाल इसी पर कर रही हूँ ना, लेकिन बार बार आप ये फोकस कर रहे हैं कि राहुल गांधी अंदर बैठे थे, सर और भी लोग थे ना।
किसकी सुरक्षा बनती है? किसकी सुरक्षा बनती है? जवाब देंगे, जवाब दे प्रधानमंत्री जी। हम डरने वाले नहीं है, जवाब मांगेंगे ठोक के। इनसे पूछेंगे ये पार्लियामेंट के अंदर ये पहुंचे कैसे,
ठीक है,
और इन्हें जवाब और जांच करानी पड़ेगी। चीन घुसता जा रहा है, प्रधानमंत्री साहब कहते
जांच का इंतजार तो कर लीजिए।
जांच का इंतजार तो कर लीजिए, या अभी से फैसला ले लिया आप लोगों ने?
लेके कौन है, क्या घुस गए अंदर?
जांच का इंतजार कर लीजिए सर।
मैडम जो गलत चीज है उसको गलत कहा जाएगा। ये अंदर कैसे पहुंचे इसकी जांच गलती है।
जांच हो रही है ना सर, जांच होके पता लग पाएगा ना कैसे अंदर पहुंचे, इनका क्या प्लान था, क्या कुछ प्री प्लान था, सारी चीजें निकलकर सामने आएगी।
तो हम ही तो बात कर रहे हैं, वो क्या करेंगे?
धैर्य तो रखना पड़ेगा ना थोड़ा सा।
अब ये कह रहे हैं इस पे राजनीति ना करिए।
अच्छा ठीक है,
ये तो शुक्र है कि बीजेपी के सांसद, बीजेपी के लोग बीजेपी के अंदर जा रहे हैं। ये गलती से आज हो सकता है कि मोहम्मद घुस जाते थे, कहते लो जी मुसलमान देश में हमला करना चाह रहे हैं। आज कांग्रेसी घुस जाते तो कहते लो जी कांग्रेस चाह रहे हैं।
आप जो सवाल कर रहे हैं ना सर, आप जो सवाल कर रहे हैं ऐसे सवाल और भी लोग कर रहे हैं, आम जनता भी कर रही है। ठीक है, सवाल करना बनता है, लेकिन हमें थोड़ा सा विश्वास रखना होगा। जिस सरकार ये जो सर सुन लीजिए सर, जो सरकार ये गारंटी दे रही है कि सुरक्षा
मैडम विश्वास करा है, तभी तो हमारे सैनिक मारे जा रहे जम्मू के अंदर।
की गारंटी की बात अगर हो रही है तो थोड़ा सा धैर्य रखना पड़ेगा सर। जांच एक दिन में नहीं हो जाती है, समझिए सर बात को, देश की सुरक्षा का मुद्दा है।
सब जांच होगी। क्या सांसद साहब को बुलाया गया? पूछा गया सांसद साहब से?
अरे सुन लीजिए अनवर जी, अनवर जी, अनवर जी, अपनी तरीके से जांच करेगी ना सरकार और एजेंसियां।
सांसद साहब को पूछता नहीं है कि उन्होंने कैसे पास कर दिए? मैडम सांसद साहब ने आके अपनी सफाई दी के पास कैसे मिला?
पहले प्रायोरिटी क्या है, पहले प्रायोरिटी क्या है, पहले प्रायोरिटी क्या है ये बताइए मुझे।
सांसद साहब को बीजेपी का किसी प्रवक्ता का अधिकार नहीं होता
पहले उनका बयान ज्यादा प्रायोरिटी पर है या फिर जांच पहले प्रायोरिटी पर है?
जी। बीजेपी के सांसद का अग्नि के उसने वो कह दिया क्या हुआ है, कौन देंगे?
अरे आप सुन तो ऐसा नहीं है सर, सवाल उठाना अच्छी बात है, लेकिन पूरी तरीके से कटघरे में खड़े कर देना ये गलत है। रुक जाइए, थोड़ा सा सब्र कर लीजिए, शायद हो सकता है कि बहुत जल्द खुलासा हो जाए कि क्या वजह है क्या नहीं।
बिल्कुल करेंगे, बिल्कुल करेंगे।
मैं मानती हूँ कि अगर कांग्रेस सांसद का नाम होता तो हो हल्ला मच जाता, मैं इस बात से भी एग्री कर रही हूँ, मैं तो डिनाई नहीं कर रही इस चीज से।
बहुत बढ़िया बात की आप।
गजेंद्र जी,
अनवर भाई, पहले तो मैं आपको ये बता दूं, बहुत विनम्रता से मैं आपसे कहना चाहता हूं, मैं कोई बीजेपी का प्रवक्ता नहीं हूं सर जनाब, एक बात। दूसरी बात यह है, एक लंबा कैरियर है मेरा रिपोर्टिंग में, मैं आपको ये बताना चाहता हूं, बिल्कुल डेफिनेट, आपको शायद आप थोड़े से एक स्टेप पीछे हैं, एनआईए की टीम उन सांसद महोदय के यहाँ पर पहुंच चुकी है और उनसे जांच चल रही है, थोड़ा अपडेट कर लीजिए अपने आप को, एक बात।
टीमें तो राजस्थान भी पहुंच गई है, यूपी भी पहुंच गई है, महाराष्ट्र भी पहुंच गई है,
जी जी मैम, जी मैम, तो उनके हाँ जहां जहां के लिंक मिले हैं वहां वहां पर एनआईए की टीमें पहुंच चुकी हैं, आईबी और रॉ के लोग पहुंच चुके हैं, एजेंसियां अपनी जांच कर रही हैं, एक बात।
और ये पता होना चाहिए अनवर जी को।
दूसरी बात यह है कि हम ये नहीं कह रहे आप सवाल मत कीजिए, लेकिन एक बात देखिए आप, जिस वक्त राजीव गांधी जी की हत्या हुई थी देश के अंदर, उस वक्त तो कांग्रेसों की सरकार हुआ करती थी।
ये वो बना के
लेकिन सवाल इतनी जल्दी दागना अच्छी बात नहीं है, सवाल पूछे जाने चाहिए।
बिल्कुल सही बात है।
एक दिन बाद पूछ लीजिए आप, इतनी जोर शोर से अगर आप पूछ रहे सवाल तो। और रही बात ये जो सुरक्षा से जुड़ा हुआ मसला है, इसको सुरक्षा के तरीके से ही निपटाया जाएगा।
हम्म
अब उन लोगों से, सांसद महोदय से भी जांच हो रही है, उनसे भी पूछताछ हो रही है, इन लोगों की भी बैकग्राउंड खंगाला जा रहा है, इनके परिवारों को देखा जा रहा है, टेररिज्म से फंडिंग हुई कि नहीं हुई।
हम्म
मैंने आपको जो इंगित कराया, कोई साधारण व्यक्ति इतने ऊपर से कूद के इस तरीके से छलांगे नहीं लगा सकता है।
हम्म
वेल ट्रेंड आदमी था वो, जो भी लोग संसद में कूदे वो वेल ट्रेंड थे। तो ये सारा बहुत छोटा मामला नहीं है अनवर भाई, इसको जरा देखिए, बहुत बड़ा मामला है। और आरोप प्रत्यारोप की राजनीति, आरोप प्रत्यारोप की जो राजनीति है ना जनाब, उसको देखभाल के किया कीजिए। कांग्रेस में भी एक कमी है, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी वो बहुत चीजें बोलना शुरू कर देते हैं। थोड़ा सा संयम बरतिए। आप बिल्कुल सवाल पूछेगा, आपको सवाल पूछने का एकदम हक है, लोकतंत्र है। 2 दिन पहले ही अमित शाह ने कहा है कि राजद्रोह का कानून भी खत्म कर दिया है उन्होंने, कि भैया कोई भी सवाल पूछ सकता है लोकतंत्र में। कहने का मतलब यह है, सवाल पूछने का भी एक जगह, समय और मंच होना चाहिए। मंच और समय दोनों है आपके पास, लेकिन अभी थोड़ी जल्दबाजी है अनवर भाई, मैं आपको ये कह रहा हूं, आप समझ रहे हैं मेरी बात को?
ठीक है, ठीक है गजेंद्र जी, अनवर जी आप ठीक है, आपके सवाल भी ठीक है, बिल्कुल देश की सुरक्षा पर अगर बात आई है तो सवाल उठने लाजमी है, आम जनता भी करेगी, विपक्ष भी करेगा। लेकिन देखिए, हम 2008 नहीं भूले हैं, अगर हम 2001 नहीं भूले हैं तो हम 2008 भी नहीं भूले हैं।
जी
बताइए अनवर जी।
हेलो,
हाँ अनवर जी, आवाज आ रही है मेरी?
हाँ बताइए मैडम, क्या क्या सवाल है आपको?
मैं ये पूछ रही हूं आपसे कि आपके सवाल करना जायज है, देश की सुरक्षा की बात है, आप सवाल कर रहे हैं कि कैसे वो दोनों अंदर घुस गए, ठीक है, लेकिन अगर हम 2021 नहीं भूले हैं या 2023 13 दिसंबर नहीं भूल रहे हैं, आज इस पर चर्चा कर रहे हैं, तो 2008 भी नहीं भूले हैं हम।
जी।
देश के ऊपर जब भी किसी ने हमला करा है तो निर्दलीय है, हम उसकी गैर शब्दों में निंदा करते हैं।
तो सरकार भी तो यही कर रही है आज सर।
लेकिन सरकार ने क्या किया बताइए, क्या किया सरकार ने? आज तो सरकार को पता था बरसी है मैडम, 13 तारीख बरसी है, 2000 पुलिसकर्मी वहां लगाए गए हैं।
ऐसा हम्म
ये आपके चैनल बता रहे हैं, मैं थोड़ा बोल रहा हूँ कि वहां 2000 पुलिसकर्मी लगाए गए, उसके बाद आप देखिए कि वो बंदे कैसे पहुंच गए।
हम्म
आप ये बताइए, बीजेपी के सांसद, बीजेपी के नेता क्यों नहीं आ रहे सामने?
हम्म
बीजेपी के नेता से क्यों नहीं पूछताछ हो रही कि पास कहां से बने, वो पास कहां से इंटर होके पहुंचे अंदर तक?
हम्म
मैडम सफाई तो देनी पड़ेगी ना, देश जवाब मांग रहा है।
हम्म
आज देश के प्रधानमंत्री से जवाब मांग रहा है, आज देश के गृह मंत्री से जवाब मांग रहा है, आज भाजपा की सरकार से जवाब मांग रहे हैं। क्यों नहीं जवाब दे रही भाजपा की सरकार?
जवाब दिए हैं सर, जवाब दिए हैं, सर्जिकल स्ट्राइक से भी जवाब दिए हैं, एयर स्ट्राइक से भी जवाब दिए हैं।
क्या दिए बताइए? सांसद साहब कहां पर हैं बताइए?
इंतजार करना होगा, इंतजार करना होगा।
सांसद साहब बताइए, उनका सुनाइए, सांसद
जवाब
एनआईए की
साहब
मुंह
हिरासत में,
सुनाइए।
तोड़ जवाब दिए गए हैं। मैं ये आपकी सरकार ने भी अगर जवाब दिए हैं तो इस सरकार ने भी जवाब दिए हैं, हम भूले नहीं हैं अफजल गुरु, हम भूले नहीं हैं, भूलना नहीं चाहिए
एनआईए की हिरासत में अनवर साहब।
मैडम अब आप पुरानी बातों को उठा रही है, मामला आज का है, आप पुरानी चीजों पे चली गई कि अफजल गुरु को ले आई, किसी और को उठा के ले आई।
आतंकवाद को वो जवाब ही था ना, अफजल गुरु कसाब, ये आतंकवाद को जवाब ही था ना
बात आज सुरक्षा की हो रही है, अफजल गुरु को लेके बैठ गई आप गोदी में।
सर। तो आप जब
सर, वो जवाब ही था, आतंकवाद
बात कर रहे हैं आज की कर रही है, बात 2001 पर
2001 की बात करेंगे,
को जवाब था ना।
थोड़ी हो रही है, आप तीसरी बात को लेके बैठी हैं।
जब आप 2001 की बात करेंगे तो 2008 की भी बात होगी और 2023 की भी बात होगी।
ये तो बहुत अच्छे कांग्रेसी नहीं थे,
मैं 2008 में तो थे ना, 2008 में
कांग्रेसी नहीं थे, बहुत अच्छा है।
अच्छा सर,
तो थे
तो आज
अनवर
ना सर, 2008 में तो थे
वो तो सड़कों पर
साहब, अगर कांग्रेस की
ना,
सुरक्षाकारियों की
सरकार होती तब आप क्या करते?
2008 में थे या नहीं थे?
गृह मंत्री बोल देते।
2008 में तो आप लोग थे ना।
अनवर साहब, अगर कांग्रेस की सरकार होती तब आप क्या करते?
क्या करते हैं?
चलिए ये बता दीजिए,
ऐसी चूक नहीं करते, ऐसी चूक कांग्रेस के टाइम में नहीं हुई है।
आप क्या करते? क्या बात कर रहे हैं अनवर साहब?
कैसी
कितने आतंकवादी हमले हुए कांग्रेस
क्या बात कर रहे हैं? जब भी आपकी सरकार
कैसी बातें
के टाइम में हुए,
थी, तब भी आपकी सरकार आपकी
कर रहे हैं आप? नहीं नहीं नहीं, एक मिनट सुनिए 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 अनवर जी, अनवर जी,
दिल्ली के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुए थे, तब किसके टाइम में हुए थे?
अच्छा सीरियल बात पे लग रहे हैं, पार्लियामेंट
क्या सिर्फ एक मिनट,
किसके
की बात कर रहे हैं, सीरियल
क्या सिर्फ सदन
टाइम में हुए थे?
बात पर आ गई।
कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी सर।
के अंदर अगर हमला हो गया, सदन के अंदर कोई घटना घट गई, क्या आप इसी को मानेंगे कि सुरक्षा में चूक हुई है?
कैसी बातें करते हैं
2008 में 26/11 होता है, आप सुरक्षा में चूक नहीं मानते?
मैडम आज की बात करिए, आज की बात करिए आप
नहीं, क्यों? आप तो इतिहास को उठा लीजिए, आप इतिहास उठा लीजिए, आप नेहरू पर चले जाइए, आप इंदिरा गांधी पर चले जाइए, हम मनमोहन सिंह पर भी ना जाए।
सुरक्षा की बात करिए, आज किसकी सरकार है, आज किसकी जिम्मेदारी है?
समझिए बात को सर।
मैडम आप कहाँ गया मैं, किस पर गया मैं?
अनवर मिर्जा जी देखिए, आप, मैं ये नहीं कह रही कि बार बार समझाने की कोशिश कर रही हूं मैं कि हम ये नहीं कह रहे कि आप सवाल मत उठाइए,
जब मैडम दिल्ली के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुए,
तो हमने कराए क्या?
आप सवाल करिए, लेकिन आपको धैर्य रखना।
ब्लास्ट हुए किसने कराए? ब्लास्ट हमने दिए क्या?
धैर्य रखना पड़ेगा। तो ये कैसी बातें
दिल्ली के अंदर सीरियल ब्लास्ट हुए तब
पहले ब्लास्ट का 2003
अनवर जी, कैसी बातें कर रहे हैं
कांग्रेस की
के अंदर
आप?
सरकार थी।
किसकी सरकार थी?
बाटला हाउस एनकाउंटर हुआ तब कांग्रेस की सरकार थी।
2003 के अंदर किसकी सरकार थी? पार्लियामेंट के अंदर घुसे वाजपेयी जी की सरकार थी।
अरे सर, दिल्ली में सीरियल ब्लास्ट हुआ तब कांग्रेस की सरकार थी, ये क्या बात कर रहे हैं?
सीरियल ब्लास्ट तो आ गया भाई, बात कर रहे हैं पार्लियामेंट की, तो सीरियल ब्लास्ट के ऊपर आ रहे हो।
नहीं नहीं आप,
अब बात करें पार्लियामेंट
यहाँ
लेकिन हम ये कहना
की, जाके
बात सुरक्षा की हो रही है सर, आप समझिए थोड़ा सा।
चाहते हैं, दोनों कांग्रेस थे सर,
यहाँ बात सुरक्षा की हो रही है, यहाँ बात सिर्फ संसद पर हमला हुआ या फिर आतंकी हमले हुए, दोनों को आप अलग मत करिए।
मैडम गलत है, गलत है, गलत है, उसकी गलत निंदा करते हैं।
हमले तो हमले है ना सर। अच्छा, कांग्रेस अभी जो आज हुआ, अगर कांग्रेस सत्ता,
जो आज गुजरा बहुत दुखनीय है। भगवान का, अल्लाह का, वाहेगुरु का, सबका एहसान रहा कि कोई हादसा नहीं गुजरा।
अनवर जी चलिए ठीक है, अगर आज कांग्रेस सत्ता में होती तो आपका जवाब क्या होता, आज आपका एक्शन क्या होता, बता दीजिए।
मैडम बिल्कुल सबसे पहले इसकी जांच और सबसे पहले तो सुरक्षा। ये चूक आज तक कांग्रेस की सरकार रही, कभी चूक नहीं हुई मैडम।
तो वही चल रही है।
पार्लियामेंट की चूक बता दीजिए आप।
नहीं नहीं, ये तो वही बात हो
अरे सर, पार्लियामेंट की
ठीक है
गई ना, ये वही बात हो गई कि पार्लियामेंट की चूक नहीं हुई, मुंबई में हमले हो
आप कैसी बातें कर रहे हैं सर? अटैक हुआ दिल्ली में।
ये कहाँ की बात करेंगे, कहाँ की बात करें?
जाए, दिल्ली में हमले हो जाए, आतंकी हमले, वो कुछ नहीं, बस पार्लियामेंट में चूक नहीं।
अरे सर, आप सिर्फ पार्लियामेंट की बात क्यों कर रहे हैं?
चलिए ठीक है अनवर जी, वापस लौटूंगी आपके पास। कैप्टन आई सिंह भदौरिया मेरे साथ जुड़े हैं, बीजेपी प्रवक्ता है। आई सिंह भदौरिया साहब, विपक्ष के सवाल है कि आखिर सुरक्षा में चूक कहां हो गई?
जी।
वो जो बीजेपी सांसद का नाम लगातार सामने आ रहा है, जिनके नाम पर ये पासेस बनाए गए थे, वो सामने क्यों नहीं आ रहे हैं? उनको लेकर क्या जांच चल रही है, जरा जवाब दे दीजिए अनवर मिर्जा जी को।
देखिए, इसमें चूक, सुरक्षा में चूक तो है, ये तो हम कहेंगे बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जिस उनके अगर पास ठीक है, किसी सांसद ने पास दे दिए तो वो बड़ी बात नहीं होती है, क्योंकि सांसद के क्षेत्र में बहुत सारे लोग होते हैं और वो इच्छा रखते हैं, खास करके स्टूडेंट है, क्षेत्र के लोग हैं, वो भी सोचते हैं कि हम भी पार्लियामेंट में जाएं, पार्लियामेंट देख के आए, चर्चा देखें वहाँ कैसी होती है, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है।
बिल्कुल
बात यहाँ पर यह आती है कि सुरक्षा बलों ने क्या चेक किया। अगर इनके पास इस तरह के ये स्मोकिंग जो इन्होंने जो रख रखे थे पटाखे टाइप जो कलर छोड़ रहे थे, ये अंदर कैसे आ गए? मुख्य कारण ये होना चाहिए। अंदर आना वो बड़ी बात नहीं है, पास लेके आए आ सकते हैं, मगर ये जो इन्होंने सुरक्षा बलों ने ये जो चेकिंग करी है, इसमें कहीं ना कहीं कोताही जरूर बरती है। और अंदर जो आके पास लेके बैठा है तो वो इस तरह की हरकत अचानक करते, जिसको भी आप ये नहीं कह सकते कि ये सुरक्षा में चूक है, भाई पास ले।
भदौरिया साहब, कैप्टन आई सिंह भदौरिया जी, सुरक्षा को आप बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं, ऐसा मैं मानती हूँ। आपके नाम से भी वो समझ में आ रहा है, आपके व्यक्तित्व से भी वो समझ में आता है, आपके प्रोफेशन से भी वो समझ में आता है।
जी जी जी,
सर, इतनी सुरक्षा वहां पर होती है, हम जब स्टूडेंट्स हुआ करते थे, हम भी अंदर गए थे जब हम जर्नलिज्म की पढ़ाई कर रहे थे, हमारी भी खूब अच्छे से चेकिंग हुई थी, 2-3 बार चेकिंग प्रक्रिया से हम गुजरे थे। आज क्या हो गया सर? क्यों आज ही का दिन क्यों सर? ये तो जवाब आपको देना पड़ेगा सर। कहाँ सुरक्षा में चूक हो गई है? परिंदा पर नहीं मार सकता, वहां दो शख्स चले जाते हैं और फिर इस तरीके से हरकतें करते हैं कि मानो वो तो शुक्र है कि ऐसा कुछ हुआ नहीं। अगर उनके पास कोई हथियार होते, जब वो जूते में स्प्रे लेकर जा सकते हैं तो फिर वो हथियार लेकर भी जा सकते थे, तब क्या होता?
जहरीली गैस भी हो सकती है।
निश्चित तौर पर मैं इसमें ये नहीं कहूंगा कि कहीं कोई गलती नहीं, बहुत बड़ी गलती है, ठीक है, मगर सुरक्षा बलों की गलती इसमें यह है कि आपने जाने से पहले, जबकि आप पार्लियामेंट में जाएंगे तो वहां 3-3 लेयर की सुरक्षा होती है, नहीं कि एक बार चेक किया और निकल गए।
हाँ
उनको 3-3 लेयर की सुरक्षा से गुजरना होता है, तो 3-3 लेयर की सुरक्षा में भी अगर इस चीज की इस तरह की ये चीजें नहीं पकड़ी गई है तो ये देखो जांच हो रहा है, जांच में आएगा कि ये कहाँ से लेके निकले, कैसे पहुंचा वहां पर इनके।
सर, ये क्या किसी की एक बीजेपी प्रवक्ता होने के नाते मैं आपसे नहीं पूछ रही हूं, कैप्टन I Singh Bhadauria जी से मैं पूछ रही हूं, बीजेपी प्रवक्ता भी हटा दीजिए, क्या ये साजिशन है? क्या कोई साजिश अंदर चल रही है? क्या कोई मिली भगत है इसमें? कुछ ऐसी सुबगाहट, कुछ ऐसी तस्वीर अगर इस पूरे मामले को देखें तो। कैप्टन I Singh Bhadauria जी बताइएगा, बीजेपी प्रवक्ता अभी मैं आपसे नहीं पूछ रही हूँ, सिर्फ कैप्टन I Singh Bhadauria जी से पूछ रही हूँ।
निश्चित तौर पर मैं आपको यही कहूंगा कि इसमें साजिश भी हो सकती है, इससे इसको नकारा नहीं जा सकता, मगर यह सबसे बड़ी बात सुरक्षा में चूक है।
हम्म
जो सुरक्षाकर्मी वहां थे उन्होंने क्या चेक किया, सबसे बड़ी बात है। जबकि उनके पास सभी तरह के इक्विपमेंट हो सकते हैं, एक आप छोटी सी अगर सुई भी पॉकेट में रखोगे तो वो भी पकड़ी जा सकती है, क्योंकि मैं उन सुरक्षा दलों में रहा हूँ, मैं खुद इन चीजों को जो करके आया हूँ।
हम्म
तो एक आप सुई भी अगर पॉकेट में रख के लेके जा रहे हैं तो वो भी आप नजरअंदाज नहीं कर सकते अगर जांच के दायरे में उसको ठीक से जांच किया जाए। मगर ये इतनी बड़ी चीज अगर कहीं जूते पर रख के ले गया, कैसे भी ले गया, तो आपने चेक क्या किया? जब भी चेक इन तो आपको जब पार्लियामेंट में कोई जा रहा है तो वहां तो 3 लेयर की सुरक्षा है, और जो है ना आपको जूतों से लेके जो सर के बाल है ये तक चेक किए जाते हैं कि इनके अंदर तो बालों के अंदर तो नहीं कुछ छुपा है।
हम्म हम्म
तो ये मैं कहूंगा सुरक्षा में वाकई में चूक है। सुरक्षा बलों ने, या हो सकता है मैं इस बात से भी नकार नहीं सकता हूँ कि साथ में अगर जिन सांसद जी ने पास दिए हो वो खुद ही इनको अंदर लेके गए हो, तो जब सांसद अगर साथ में है तो सुरक्षा बल कहीं ना कहीं अपने थोड़ा सा विश्वास में रह जाते हैं कि सांसद जी खुद साथ में लेके जा रहे हैं, कोई गलत नहीं हो सकता।
हम्म बस यही पर चूक हो गई, यहीं पर चूक हो गई। चलिए ठीक है, कैप्टन I Singh Bhadauria जी, अब बीजेपी प्रवक्ता होने के नाते मेरे एक सवाल का जवाब दीजिएगा। ये बताइए मुझे कि ये जो नारे लग रहे थे, जय भीम जय भारत, लोकतंत्र की हत्या, तानाशाही बर्दाश्त नहीं की जाएगी, हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है, क्या बीजेपी वाकई लोकतंत्र की हत्या कर तानाशाही रवैये पे आ गई है? इनको चुनावों से भी जोड़ा जा रहा है। अंदर खाने क्या चल रहा है सर? अंदर खाने आवाज उठने लगी है क्या?
देखिए, ये हनन तो कहीं किसी का नहीं है। जब अधिकार लोगों को जिनको जो मिलना चाहिए, मुझे तो ऐसा लगता है कि उनको अधिकार से ज्यादा अधिकार उनको मिल रहे हैं।
हम्म
मगर कुछ लोगों की हिंदुस्तान में आदत पड़ चुकी है कि हम पूरे बेनिफिट भी लेंगे, मगर जब कुछ भारत को कुछ देने के लिए आएगा तो हम दूर खड़े होकर नारे लगाएंगे, भारत को गाली देंगे। तो हमारे देश में इस तरह के लोग हैं कि जो हासिल बहुत कुछ करना चाहते हैं, मगर कंट्रोवर्सी की बात आ जाए तो कुछ भी नहीं देंगे, मगर बुराइयां जरूर करेंगे।
हम्म
इसी तरह से आपने देखा होगा कि हमारे दिल्ली के अंदर ही एक यूनिवर्सिटी है जेएनयू, जिसमें फ्री ऑफ वो पूरे साल रहते हैं, खाना फ्री, रहना फ्री और शिक्षा फ्री, फिर भी वो भारत को गाली देते हैं, भारत के संविधान को गाली देते हैं, हमारी चुनी हुई सरकार को गाली देते हैं, हमारे प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को गाली देते हैं।
हम्म हम्म
तो वो लोग भी है।
हम्म
अब सोचिए कि उन्हें सब कुछ मिल रहा है फ्री में, पढ़ाई फ्री, रहना फ्री, खाना फ्री, और फिर भी वो गाली दे रहे।
हम्म
तो उसी में से ये इस तरह के लोग हैं जो कहते हैं कि हमारे अधिकारों का हनन हो रहा है, हमारे अधिकार नहीं मिल रहे। अरे भाई, उनसे पूछिए कि जिन्हें कुछ लाभ मिल ही नहीं रहा है। आज सामान्य वर्ग से आप पूछिए, सामान्य वर्ग को इस सरकार का कोई लाभ नहीं मिल रहा है, ना तो सर्विस में मिल रहा है, ना उसको कोई और चीज में मिल रहा है, ना मेडिकल में मिल रहा है, किसी भी चीज में नहीं मिल रहा है।
हम्म
मगर वो कभी झंडा लेके इस तरह की बातें करने बाहर निकल के नहीं आते कि हमारे जो है ना अधिकारों का हनन हो रहा है। जिनको अधिकार मिल रहे हैं वो ही कहते हैं कि हमारा हनन हो रहा है, और ऐसे जिनको नहीं मिल रहा है वो कभी कहते भी नहीं है। यही एक अंतर है कि देश के अंदर जो लोग रह रहे, किसके अंदर देश प्रेम है, किसके अंदर नहीं है। तो ये बहुत सोचने वाली बात है।
हाँ, देश के अंदर ना ये दो आवाजें नहीं उठनी चाहिए सर। ये कहीं ना कहीं रिक्वेस्ट है हमारी कि वो तस्वीर हमें नजर नहीं आनी चाहिए। क्रांतिकारी बनिए लेकिन दो विचार नहीं होने चाहिए। हो तो फिर कोई वजह होनी चाहिए उसके पीछे। अगर देश में दो गुट बट रहे हैं, दो धड़े बट रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं देश के भविष्य के लिए गलत है। आई सिंह भदौरिया जी वापस लौटूंगे आपके पास। कुमार गजेंद्र जी कुछ कहना चाह रहे हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं।
जी।
गजेंद्र साहब।
हाँ,
गजेंद्र साहब।
जी मैडम, मैं ये कहना चाहता हूँ, एक तो जो भदौरिया साहब सांसद महोदय का जो बचाव करते नजर आ रहे हैं, ये अच्छी बात नहीं है। क्योंकि अगर आप किसी को, ये बात बिल्कुल ठीक है कि किसी को आप सांसद महोदय ला सकते हैं, लेकिन अभी जांच ये इनिशियली स्टेज पर है और ऐसे में सांसद का एकदम से बचाव करना सचमुच दुर्भाग्यपूर्ण है, बचाव नहीं करना चाहिए। हाँ, लेकिन एक चीज आपकी, मैं आपके सवाल का भी जवाब देता हूं कि जो लोग अभी कुछ एजेंसियां क्या कर रही हैं, खासतौर पे जो बाहर से जो पड़ोसी देश की जो एजेंसियां हैं, उन्होंने हमारे यहाँ के लोगों को कईयों को खरीदा है। अभी आप देख रहे होंगे बब्बर खालसा के लोगों ने रजौरी गार्डन और कई मेट्रो स्टेशन पे नारेबाजी लिखाई, जो गुरपतवंत सिंह पन्नू के जो गुट है उसने। इसी तरीके से जो पाकिस्तानी एजेंसियां हैं, तो वो हमारे यहाँ जो युवाओं को थोड़ा सा लालच देके, पैसा देके खरीदती हैं और उनसे ये चीजें कराती हैं। क्योंकि अगर राजनीति के अंदर कोई आदमी इस तरीके का विरोध करता है तो वो प्रदर्शन करेगा, धरना करेगा, नारे लगाएगा, लेकिन पार्लियामेंट जैसी जगह में कभी जाके नहीं अपने आप को इस तरीके से करेगा। और जो गैस वो इस्तेमाल कर रहे थे, ये बहुत अच्छी बात है कि वो गैस बहुत जहरीली नहीं थी, ये थोड़ा सौभाग्य रहा। अगर के वो जहरीली गैस होती तो बहुत सारी कैजुअलिटी आज हो जाती, और इसका जो जिम्मेदार होता, जो सांसद वहां पर उन्हें अपनी गाड़ी में बिठा के लेके गया है, क्योंकि सिक्योरिटी बिल्कुल सही कह रहे थे ये भदौरिया साहब, सिक्योरिटी इक्विपमेंट इतने ज्यादा अब एडवांस है हमारे पास कि उसमें एक एक चीज नजर आ जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल, वो सरकार होती। हम्म
तो पटाखे अगर सांसद महोदय की गाड़ी में गए तो वो चेक नहीं हुए,
हम्म
अदरवाइज अगर वो वैसे जाते तो वो जरूर पकड़ लिए जाते। लेकिन ऐसे में जो सांसद महोदय उनको पास बनाया और लेके गए थे, बीजेपी को भी चाहिए कि वो एकदम से उनको क्लियरेंस ना दे। अभी जांच चल रही है, चलने दीजिए।
हम्म
और क्योंकि ये लोग जो किसान आंदोलन था बॉर्डर पे, सिंघू बॉर्डर पे, उसमें भी एक्टिव थे, यानी कि अभी पूरी पूरी ये
हम्म चलिए ठीक है गजेंद्र जी, ये तो खैर जांच का विषय है कि आखिर ये कौन थे, क्योंकि बहुत ही मामूली लोग ये नजर आ रहे हैं जिस तरह की तस्वीर निकल कर आ रही है।
जी
कोई
नहीं मैम, नहीं मैम, नहीं मैम,
ई रिक्शा चालक, सर वो आगे जांच होगी, पता चलेगा कौन है कौन नहीं, लेकिन अगर इनके पेशे से देखा जाए कि कोई ई रिक्शा चालक है तो उससे कहीं ना कहीं लग रहा है कि मामूली लोग थे, लेकिन शायद इन्हें ट्रेन किया गया इस चीज के लिए। इसके पीछे भी वजह है, इसके पीछे भी वजह है।
जी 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 जी।
वो उसका मैं वही तो आपको यही मैं कहना चाह रहा हूं जी कि ये जो है, मान लीजिए चला वो रिक्शा रहा है, लेकिन अगर उसको किसी एजेंसी ने हायर किया और पैसा देने के बाद उसको ट्रेंड किया और ट्रेंड करके उसको भेजा, तो उसने ये एक्ट तो किया ना इंडिया के अंदर।
बिल्कुल।
तो अभी इसीलिए इनिशियली अभी स्टेज पर है जांच, अभी चीजों को आने दीजिए सामने, और हो सकता है पार्लियामेंट के जो सांसद महोदय हैं वो भी इसमें इन्वॉल्व हो, और उन्होंने अपराध तो उन्होंने भी किया है कि वो अपने साथ जिस आदमी को ले गए वो आदमी अपने साथ क्या इक्विपमेंट लेके जा रहा है ये भी नहीं जानता।
बिल्कुल हो सकता है। और आपने ये नहीं देखा कि वो किस वजह से, आखिर क्या जरूरत थी उन्हें संसद के अंदर ले जाने की, पास देने की, कौन है वो लोग, क्या स्टूडेंट्स थे, क्या किसी कोई साइंटिस्ट थे या कोई और लोग थे कि हाँ उन्हें सदन की कार्रवाई कैसे होती है ये दिखाना या देखना जरूरी था।
जी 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 मैम, जी मैम, जी
तो ऐसे ही आप सदन के अंदर नहीं जा सकते।
जी
तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी बात है।
नहीं जा सकते।
चलिए वापस लौटूंगी चर्चा में, ग्राफिक्स के जरिए थोड़ा सा घटनाक्रम समझने की कोशिश करते हैं। लोकसभा में क्या हुआ, शीतकालीन सत्र की कार्रवाई चल रही थी, दो लोगों ने विजिटर गैलरी से छलांग लगा दी। विजिटर गैलरी जहां पर बाहर के लोगों को पास के जरिए संसद की कार्रवाई कैसे होती है देखने के लिए दिया जाता है। सांसदों की सीट तक दोनों पहुंच गए और कहीं ना कहीं कूदे, नारेबाजी करते रहे, स्प्रे छिड़का और सदन में धुआं धुआं फैल गया। हालांकि इसके पीछे ये जो धुआं था जहरीला नहीं था। 10 सांसदों ने हिम्मत दिखाई, युवकों को घेर लिया, सांसदों और सुरक्षा कर्मियों ने मिलकर पकड़ लिया। उसके बाद जो तस्वीर थी वो आप सबके सामने है और तस्वीर क्लियर है। अनवर जी, बहुत सारी बातें हो गई हैं, सुरक्षा को लेकर सवाल भी पूछ लिए मैंने, लेकिन हमें बहुत जल्दबाजी में कुछ भी डिसीजन नहीं लेना होगा। बहुत जल्दबाजी में बहुत कुछ नहीं बोल सकते क्योंकि हमारे देश की बात है। देखिए,
मैडम बहुत अच्छी आपने बात बोली, हमें बहुत अच्छी बात आपकी लगी कि आपने बहुत अच्छी बात बोली, लेकिन बीजेपी के प्रवक्ता भी यहाँ बैठे और मेरे भाई भी यहाँ बैठे। इन्होंने बात करी कि पाकिस्तान की कुछ ऐसे लोग यहाँ पर हैं जो ऐसी करना चाहते हैं। मेरे भाई ने कहा जी एक वो चल रहा है वहां पर फ्री खाना, फ्री सिस्टम, फ्री सब कुछ ठीक है, जो चलता था चल रहा है उसको बंद कर दीजिए। आपकी सरकार है, आपकी जिम्मेदारी बनती है, आपका अधिकार बनता है। अगर देश के अंदर कोई गलत कर रहा है और देश को नुकसान पहुंचाना चाहता है, आप उसको जेल में डालिए, फांसी दीजिए, हम इसकी आपको गारंटी देते हैं, हम आपके साथ खड़े हैं। लेकिन आप आकर टीवी पर खाली ये ना कहिए कि वहां पर खाना फ्री खिलाया जाता है और शिक्षा फ्री दी जाती है। आप जांच कीजिए, आपकी सरकार है। एक मेरे भाई कह रहे जी पाकिस्तान के लोग यहाँ रह रहे हैं, वो पाकिस्तानी सिस्टम बना लेते हैं, ये कर रहे हैं। अरे भाई आप पाकिस्तानी सिस्टम की बात ना करिए, जो होना था हो गया, जो चल रहा था वो खत्म हो गया। 10 साल से आपकी सरकार है, 10 साल होने वाले हैं, पहले भी सरकार आपकी रही, हम आपसे आज भी कह रहे हैं, हाथ जोड़कर विनती कर रहे हैं, जो देश के लिए हानिकारक हो, जो देश को खत्म करना चाहता हो, देश को बुरा सोचना चाहता हो, आप उसको जेल में डालिए, उसको फांसी दीजिए। सबसे पहले मैं अनवर मिर्जा आपके सामने कह रहा हूँ मैडम, किसी के ऊपर आप आके एलिगेशन लगा दीजिए फ्री खाना मिल रहा है, फ्री पढ़ाई मिल रही है, किसके घर मिलती है फ्री पढ़ाई? कौन कहेगा? कौन अपने देश के खिलाफ करेगा? सबसे ज्यादा अगर इस देश के अंदर किसी ने कुर्बानियां दी है तो मुसलमानों ने भी दी।
हिंदू मुसलमान मत करिए सर, हिंदू मुसलमान मत करिए अनवर जी प्लीज।
आप एलिगेशन किसी के ऊपर नहीं उठाएंगे।
देश के लिए कुर्बानी हर किसी ने दी है, हर कौम ने दी है, हर जात ने दी है, हर कौम ने।
नहीं, आपके ही बीजेपी के प्रवक्ता ने करी है, आपके बीजेपी के प्रवक्ता ने करी है।
नहीं, गलत बात अनवर जी, अगर आप अलग है, अगर आप अलग है, अगर आप अलग है तो आप नहीं करेंगे।
आपके ऐसे में उन्होंने भारत पाकिस्तान की बात करी, क्यों करी? किसका एलिगेशन उठा रहे हैं?
आप अपने आप को अलग मानते हैं तो आप नहीं करेंगे।
नहीं, हम अलग नहीं, हम तो अपने को मानते हैं, हम तो अपने को मानते हैं।
कुर्बानियां देश के लिए, कुर्बानियां देश के लिए हर एक धर्म ने दी है, हर एक जाति ने दी है।
ये कहा मैडम, ये कहा जा सकता है कि यहाँ पर खाना फ्री खिलाया जा रहा है या पढ़ाई भी फ्री दी जा रही है? ये कहा जा सकता है किसी के बारे में कि किसी तरह को अटैक कर रहे हो आप?
ये कॉलेज का जिक्र किया है, यूनिवर्सिटी का जिक्र किया है,
जेएनयू का
कौन सा कौन पढ़ते हैं वहां पर?
यूनिवर्सिटी का, जेएनयू का जिक्र किया है।
जेएनयू के लिए, जेएनयू के।
कौन पढ़ते हैं वहां?
देश की बात नहीं की उन्होंने, पूरे देश की बात नहीं की है।
कौन पढ़ते हैं वहां? उनको फ्री ट्रेनिंग दी जाती है क्या?
और जेएनयू में क्या सिर्फ मुसलमान पढ़ते हैं? बताइए मुझे, कैसी बातें करते हैं आप?
ये आप बताइए कौन पढ़ते हैं वहां पर?
जेएनयू में क्या सिर्फ मुसलमान पढ़ते हैं, हिंदू नहीं पढ़ते?
ये किसको अटैक करना चाहते हैं?
हिंदू नहीं पढ़ते क्या जेएनयू में?
मैडम, हमारा कर्तव्य सबसे पहले बनता है, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, इस देश की सुरक्षा करना, इस देश के लिए अपनी जान कुर्बान करना। आज जो हादसा गुजरा उसकी जिम्मेदारी कौन लेगा, हम ये पूछना चाहते हैं।
देखिए, अगर बात यहाँ पर जेएनयू की उठी है, वह
ये भाजपा अपने सांसदों को सारी आज गलती से कांग्रेस के सांसद होते या कांग्रेस के लोग होते तो आज सबसे ज्यादा उधम ये करते, उनसे सवाल पूछते।
आपका गुस्सा होना जायज है, आपका सवाल करना जायज है, लेकिन हिंदू मुसलमान मत करिए।
मैडम, पार्लियामेंट के अंदर बंदे घुस गए, अंदर अगर किसी के साथ कोई हादसा गुजर जाता उसका जिम्मेदार कौन था?
कन्हैया कुमार जेएनयू में मुस्लिम नहीं था, ये बात आपको माननी पड़ेगी। हिंदू मुसलमान मत करिए, किसने कुर्बानियां दी हैं किसने नहीं दी हैं बेहतर तरीके से जानता है।
मैंने हिंदू मुसलमान नहीं करी है, मैंने इनका जवाब दे रहा हूँ जो इन दोनों ने जवाब मांगा।
चलिए ठीक है, बहुत अच्छी बात है, सवाल करिए, थोड़ा सा सब्र भी रखिए, जांच चल रही है, जो भी दोषी होगा सख्त एक्शन उसके खिलाफ लिया जाएगा।
मैडम सब्र है, आज दुख है दिल के अंदर, आज डर, आपको डर नहीं लगा ये हादसा देखकर?
बख्शा तो कोई नहीं जाएगा सर, बख्शा तो कोई नहीं जाएगा, ये आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं ये बात।
मैडम आपको आज डर लगा या नहीं लगा?
बिल्कुल लगा, डर लगा कि सदन के अंदर ऐसा कैसे हो सकता है। नई सदन के अंदर तो नई सदन के अंदर जाने का मौका नहीं मिला, लेकिन पुरानी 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 संसद के अंदर हम लोग भी गए हैं, हमने देखा है सिक्योरिटी कितनी टाइट होती है, हमें भी डर लगा, आज लगा, तस्वीर देखकर डर लगा।
अगर सदन के अंदर किसी के साथ भी, मैडम ये हमारे लोग चुने हुए लोग हैं मैडम, बिल्कुल मैडम, बिल्कुल टाइट सिक्योरिटी है
सवाल इसलिए तो उठ रहे हैं ना सर,
मैडम। मेरा दिल और दर्द ये रो रहा है, मैं ये इसमें बीजेपी और भाजपा नहीं करूंगा या कांग्रेस नहीं करूंगा, मेरा दिल ये रो रहा है वो अगर आज वो चुने हुए हमारे सांसद अंदर बैठे थे, आज जो मैडम छोटी सी बात, 2 सेकंड, सिर्फ 2 सेकंड मैडम, 2 सेकंड,
अगर वहां उस धुएं फैलाने के स्प्रे की जगह अगर कोई जहरीली गैस होती या कोई हथियार होते तो ये बहुत बड़ा मैटर हो जाता।
बोलिए अनवर जी।
आज मैडम दर्द इस चीज का है कि ये चुने हुए सांसद थे, चाहे वो बीजेपी के थे, चाहे कांग्रेस के थे, चाहे आम आदमी किसी पार्टी के लोग थे, लेकिन अगर आज कोई हादसा गुजर जाता तो कितना दुख दर्द उन सबको होता। तो इस चीज को सोचने के लिए चिंता है, इस चीज को सोचना पड़ेगा, समझना पड़ेगा देश के प्रधानमंत्री को भी और देश के गृह मंत्री जी को।
काश शुरुआत से ही जितने आतंकी हमले हुए हैं वो दर्द हमें हर पार्टी में नजर आता, तो आज ऐसी सुरक्षा की चूक नहीं होती। लेकिन आज हम मुंह तोड़ जवाब भी दे रहे हैं, इसमें भी कोई दो राय नहीं है, कोई दो राय नहीं है कि हम मुंह तोड़ जवाब नहीं दे रहे हैं। भदौरिया जी।
बिल्कुल, आज जो है ना, जो भी हुआ है इसके लिए सभी चिंतित है ये जो हुआ है। मगर अभी हमारे कांग्रेस के मित्र जो है ना, इस पे भी राजनीति ढूंढने लग गए। हमने ये कहा था कि हमारे यहाँ एक यूनिवर्सिटी है दिल्ली के अंदर, और उसका मैंने नाम लिया था, मैंने ना हिंदू कहा ना मुस्लिम कहा, सिर्फ उनको कहा जो इस पे एक्चुअली इस तरह के कार्य करते हैं उनको लिया। मगर इनको बुरा क्यों लगा? तो जरूर इनके अंदर इस तरह की कोई कमियां होगी। अब मैं इनसे कहना चाहता हूं कि सारे मुसलमान गलत नहीं है, बहुत अच्छे मुसलमान है। हम आर्मी में रह के आए, हमारे साथ कंधे से कंधा मुसलमान मिला के काम करते थे, और अपने जितना देश के लिए मैं वफादार था उतना ही मुसलमान थे। मगर उन कट्टरवादियों को कहाँ ले जाओगे जिन्होंने देश में एक नहीं ऐसा कोई शहर नहीं छोड़ा जिसमें बम ब्लास्ट नहीं किया हो, वो भी मुसलमान ही थे, कोई और नहीं थे। कश्मीर में रोज एक नया बम ब्लास्ट होता था, वो मुसलमान ही थे। जो 40 सीआरपी के जो जवान शहीद हुए हैं, बम ब्लास्ट किया, बारूद ब्लास्ट किया, वो भी एक मुसलमान ने ही किया था।
उसमें भी मुसलमान थे सर।
तो इस बात को भी नहीं भुला सकते हम। अगर ये मुसलमान वाली बात करोगे तो मुसलमान सब नहीं है, बहुत अच्छे मुसलमान है जो
फिर कौन के मुसलमान थे?
चलिए, सुरक्षा
देशभक्त है।
कौन से मुसलमान करा गए?
का मुद्दा है, देश की गरिमा का मुद्दा है, देश की छवि का मुद्दा है।
तो वालों में तो तुम्हारे भी अटैक कर रहे हैं, तुम्हारे मलिक साहब कह रहे हैं तुम्हारे को भाई
सुन लीजिए सर, सुन लीजिए, सवाल उठाना जायज है, जवाब सरकार को देना पड़ेगा, क्योंकि सत्ता में फिलहाल बीजेपी है और नई सदन
40 40 40 40 40 जवान करने।
जवाब से नहीं बात सकता, ये जवाब देना पड़ेगा और हिंदुस्तान के।
के अंदर अगर ऐसी तस्वीर निकलकर सामने आ रही है तो प्रश्न चिन्ह है देश की सुरक्षा को लेकर। देश में गद्दार कौन है, ये जांच का विषय है। कौन गद्दारी करके देश की सुरक्षा में सेंधमारी कर रहा है, फिलहाल जांच चल रही है, इंतजार है कि जांच में क्या कुछ खुलासे होते हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए। तो सदन के अंदर आज लोकसभा की कार्रवाई हो रही थी, लेकिन सुरक्षा में चूक देखी गई है। फिलहाल चारों को पकड़ लिया गया है, जांच पड़ताल की जा रही है। इनके कनेक्शन कहां कहां जुड़े हुए हैं, हर प्रदेश में जो हमारी इंटेलिजेंस ब्यूरो है वो पहुंच चुकी है, जो हमारी यहाँ पर एजेंसियां है वो पूरी तरह से पहुंच चुकी है। फिलहाल क्या तस्वीर निकलकर सामने आती है इसका इंतजार है। लेकिन हाँ, आज एक बार फिर।